तो Hello Dosto, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tax Law Wali पे। तो दोस्तों देखो, अभी से ना इस साल से क्या है, आपके जो टैक्स रिजीम्स है ना वो दो हैं, एक है Old Tax Regime, एक है न्यू टैक्स रिजीम। अब क्या हो रहा है, जब भी आप income tax रिटर्न को फाइल करेंगे ना तो आपका new tax regime automatically select आएगा। लेकिन अगर आपके पास कोई डिडक्शंस क्लेम करनी है, क्योंकि न्यू टैक्स रिजीम में ना कोई भी डिडक्शंस नहीं है, इक्की दुक्की है वो भी काफी कम है। अगर आपको डिडक्शंस क्लेम करनी है तो आपको Old Tax Regime में आपको ऑप्ट करना पड़ेगा। तो इसके लिए अब नया फॉर्म इंट्रोड्यूस हुआ है जिसका नाम है form 10IEA। तो चलिए डिटेल में जानते हैं। आज आपको मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगी कि आप इसको कैसे फाइल करेंगे और आपका Old Tax Regime में कैसे अपने income tax रिटर्न को फाइल करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, हमारे टैक्स के जैसे आपको पता है न्यू टैक्स रिजीम है, Old Tax Regime है। अब क्या है, अगर आपको न्यू से ओल्ड में जाना है तो आपको अपना form 10IEA करना पड़ेगा फाइल। लेकिन अभी क्या है ना, सबसे पहले बात आप ये जान लो, पूरे लाइफ टाइम में आप 10IEA को सिर्फ दो बार ही फाइल कर सकते हो, उससे ज्यादा नहीं कर सकते। अगर आपको न्यू से ओल्ड में जाना है, एक बार चले गए, आपने Old Tax Regime में अपनी ITR file कर दिया, अब अगले साल ऐसा नहीं है कि आप बार बार स्विच करते रहोगे, इस बार न्यू में कर देता हूँ दूसरी बार ओल्ड में, ऐसा नहीं हो सकता। आपको एक बार दो बार ही मौका मिलेगा आपको चूज करने का। अब आपको ओल्ड से न्यू में जाना है तब भी आपका 10IEA ही फॉर्म फाइल होगा, ठीक है। उसके लिए है कि आपका फिर चलते हैं कि कौन से ITR form पे ये एप्लीकेबल है। ITR 1 और 2 अगर आप फाइल कर रहे हैं तो उस पर एप्लीकेबल नहीं होगा, वो सिंपली आप ऐसे ही कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ITR 3 और 4, अगर आपकी कोई बिजनेस इनकम है और सैलरी की इनकम भी है तो आप ITR 3 और फॉर्म फाइल करेंगे, जिसके लिए आपको 10IEA की जरूरत पड़ेगी। तो अब देख लेते हैं एक बार इसका प्रोसेस क्या है पूरा, कि हम कैसे इसको फाइल कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए आपको क्या करना है, आपके income tax पोर्टल पे आ जाना है, वहां पे लॉग इन कर लेना है आपको। लॉग इन करने के बाद आपको क्या करना है, ई फाइल के ऑप्शन पे जाना है, income tax फॉर्म्स में जाना है और फाइल income tax फॉर्म्स में आपको क्लिक करना है। ये क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए फॉर्म्स की लिस्ट खुलेगी। सबसे ऊपर आपको दिया हुआ है form 10IEA, इस पे आप क्लिक करेंगे। फाइल नाउ पे यहाँ पे ऑप्शन दिया है, इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल्स आ जाएंगी। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। असेसमेंट ईयर कौन सा होगा, 2024-25, ठीक है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन दे रहा है कि आप अपने Old Tax Regime में जा रहे हो, तो इसके लिए आपको लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। अभी आपसे दो तीन क्वेश्चन पूछेगा कि आपकी कोई बिजनेस की इनकम है। अगर देखिए, अगर आप यहाँ पे नो करेंगे ना तो ये आपको 10IEA form file ही नहीं करने देगा। जैसे मैंने बोला सिर्फ बिजनेस इनकम है तभी आपको 10IEA form file करना है, अदरवाइज नहीं करने की जरूरत। तो हम इसको क्या कर देते हैं, येस कर देते हैं। उसके बाद आपको 31 जुलाई, आप अगर ओरिजिनल ITR को फाइल कर रहे हैं तो 31 जुलाई, ठीक है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना है। येस पे देखिए क्लिक करने के बाद आपकी ये बेसिक इन्फॉर्मेशन, एडिशनल इन्फॉर्मेशन और डिक्लेरेशन मांगेगा, ठीक है। इसके लिए आपको प्रोवाइड डिटेल्स पे क्लिक करना है। आपके यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी।
उसके बाद देखिए यहाँ पर जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है ना ऑप्टिंग आउट, अगर आप फर्स्ट टाइम फॉर्म को फाइल कर रहे हैं तो यहाँ पे ऑप्टिंग आउट पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट होके आएगा। अगर आप सेकंड टाइम कर रहे हो तो यहाँ पे आप री एंटरिंग भी कर सकते हो कि हम न्यू टैक्स रिजीम में दोबारा जा रहे हैं, ठीक है। फिर उसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको नीचे आ जाना है, फिर एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखिए अगर आप ऑप्ट आउट कर रहे हो तो यहाँ पे ये आपको कुछ भी फिल नहीं करने देगा, री एंटर करनी हो तो यहाँ पे आपको डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी। फिर उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। सेव करने के बाद आपको डिक्लेरेशन और वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको आपका नाम, पैन नंबर दिखेगा। उसके बाद उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट में आपको यहाँ पे अपने फादर का नाम लिखना है और यहाँ पे इन दोनों कॉलम्स को आपको टिक कर देना है। प्लेस में आपको अपना एड्रेस सेलेक्ट करके अपना लोकेशन डाल देना है। उसके बाद सीधा सेव पे क्लिक करेंगे। ये तीनों इन्फॉर्मेशन आपकी सेव हो गई है। उसके बाद आपको प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू में आपको 10 IEA का फॉर्मेट दिखेगा, यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आ जाने के बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड टू ई वेरीफाई पे करना है, येस पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपकी जो इन्फॉर्मेशन आपका पैन नंबर दिखेगा, form 10 IEA दिखेगा, असेसमेंट ईयर दिखेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आधार के थ्रू ना ओटीपी के थ्रू आपको ई वेरीफाई कर देना है और आपका फिर form 10 IEA file हो जाएगा। तो यही पूरा प्रोसेस है आपका form 10 IEA file करने का। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना। दूसरा, अगर आप कोई भी ITR कंसल्टेंसी या ITR से रिलेटेड सर्विसेज लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट हमें कर सकते हैं। चैनल को जो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए। WhatsApp Group और Telegram ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, फटाफट से जाके ज्वाइन कर ले। और तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.